हुआ फ्रेंड्स हमारे चैनल पर आप सभी किस्वागत हैं। स्वेटोर के डिजाइन लेकर आई हूं इस डिजाइन से काड़िगन बना सकते हैं, स्वेटर बना सकते हैं, जेएनस, लेडी, बच्चों के स्वेटर पर किसी भी पॉचेक्ट पर इसको डाल सकते हैं, बहुत ही प्यारे डिजाइन है WEEM आज मैं इसी डिजाइन को आप सभी के साथ शेयर करूंगी वीडियो पूरा देखिएगा ताकि समझ में आया कि कैसे बना हुआ है और हमारे चैनल को अभी तक अपने सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो फ्लीज सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे तो आएए शुरू करते हैं इस डिजाइन को बताना देखिए यह देखिए यह पहला फ साइड से यहां पर हम नंकालेंगे फंदा फिर एक बार धागा लपैटेंगे फिर इसको एक फंद हम बुलनेंगे फिर देखिए 1...2...3... तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपने तरब, एक फंदा उल्टा, फिर देखिए, धागा पीछे, अब इस फंदे में हम सलाई को नहीं डालेंगे, इस में हम डालेंगे, फिर देखिए, इस तरह से, फिर यहां पर, एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपने तरब, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, फिर देखिए, एक, दो, तीन, ये, एक फंदा में हम तीन फंदा निकालेंगे, और फिर यहां पर, एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा, धागा अपने तरब, एक फंदा उल्टा, ये लास्ट का फंदा है, तो इसको हम सीधा बूल्गा कमपलेट करेंगे, उल्टे के तरफ से देखिए, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा सीधा, अब यहाँ पर धागा अपने तरफ, एक, दो, तीन, तीन फंदा उल्टा, अब हम यह तीन फंदा को लेकर एक साथी निकालेंगे, इस तरह से, अब फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपने तरफ, एक, दो, तीन, तीन फंदा उल्टा, धागा पीछे, सोरी धागा अपने तरफ रखेंगे, और यह तीन फंदा को लेकर हम एक साथी निकालेंगे, इस तरह से, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपने तरफ, एक, दो, तीन, तीन फंदा उल्टा, अब फिर हम तीन फंदा को लेकर एक साथी निकालेंगे, धागा पीछे, इस तरह से, अब आगे देखिए, धागा अपने तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, अब यहाँ पर हम एक फंदा सीधा बुनेंगे, यह देखिए, इस तरह से बन गया, अब फिर हम इस फंदा में इसको लेकर निकालेंगे, इस तरह से, एक, दो, तीन, एक फंदा में तीन फंदा निकालेंगे, अब यहाँ पर हम दो फंदा सीधा बुनेंगे, दो फंदा सीधा हो गया, धागा अपने तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सी सिधा अब इसको देखिए अब यहां पर एक दो फंद सिधा धागा अपने तरफ एक फंद उल्टा धागा पीछे एक फंद सिधा अब यहां पर देखो देखिए एक फंद में हम तीन फंद निकलेंगे एक दो तीन तीन फंद निकल गये अब फिर हम दो फंद सिधा बुनेंगे एक फंद उल्टा अब फिर उल्टे के तरफ से देखिए इसको धागा पीछे एक फंद सिधा धागा अपने तरफ एक दो फंद उल्टा अब हम तीन को एक करेंगे यहां पर तीन को एक करेंगे तीन को एक कर दिये अब फिर एक फंद हम उल्टा बुनेंगे धागा पीछे एक फंद सिधा धागा अपने तरफ फिर हम तीन को एक करेंगे यहां पर तीन को एक कर दिये फिर देखिए एक फंद उल्टा धागा पीछे एक फंद सिधा धागा अपने तरफ एक दो दो फंद उल्टा फिर हम तीन को एक करेंगे यहां पर फिर देखिए एक फंद उल्टा एक फंद सिधा यह लास्ट का फंद है तो इसको भी हम सिधा बुनके कंप्लेट कर लिए अब फिर सिधे के तरफ से धागा अपने तरफ एक फंद उल्टा धागा पीछे एक दो फंद सिधा अब फिर हम तीसरे फंद में इसको इस तरह निकालेंगे एक फंद में तीन फंद निकालेंगे फिर एक फंद सिधा धागा अपने तरफ एक फंद उल्टा धागा पीछे एक दो फंद सिधा धागा ये देखिए एक फंद में हम तीन फंद निकालेंगे एक 220 तीन पंदा निकल गया फिर देखिए एक दो फंदा सिधा अब कर अब यहां पर फिर हम एक, दो, तीन एक फंद में तीन फंदा निकाल लिए, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, यह लास्ट का फंदा है तो इसको सीधा बून के कम्प्लेट करेंगे फिर अब उसी तरह हम रीपिट करेंगे उल्टे के तरब से एक फंदा उल्टा अब तीन को हम एक करेंगे यहाँ पर फिर यहाँ पर दो फंदा उल्टा एक फंदा सीधा फिर एक फंदा उल्टा अब हम फिर तीन को एक करेंगे फिर देखिए एक दो दो फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सिधा धागा आपने तरफ एक फंदा उल्टा अब फिर हम तीन को एक करेंगे एक दो दो फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सिधा फिर यह फिर सिधे के तरफ से देखिए एक फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, तीन फंदा सिधा, अब हम इस फंदा में, एक में तीन फंदा निकलेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदा हो गया, फिर देखिए, एक, दो, तीन, तीन फंदा सिधा, फिर अब हम एक फंदा में, हम तीन फंदा निकलेंगे, फिर अब यहाँ पर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर धागा पीछे, एक, दो, तीन, एक फंदा में तीन फंदा सीधा, अब एक फंदा में तीन फंदा यहाँ पर निकालेंगे यह देखिए इस तरह पने गईए, अफिर यह दर से देखिए अब हम तीन फंदा को लेकर एक करेंगे यहाँ पर, फिर अब एक, दो, दो, एक, तीन, तीन फंदा उल्टा धागा पीछे, एक फंदा सीधा, फिर हम तीन को लेकर एक करेंगे फिर देखिए, एक, दो, तीन, फिर धागा पीछा, एक फंदा सीधा, फिर हम तीन को लेकर एक करेंगे फिर देखिए, एक, दो, तीन, तीन फंदा उल्टा धागा पीछे, एक फंदा सीधा, यह लाश्ट का फंदा है, तो इसको भी हम उल्टा बुनके कम्पिलिट कर लिए, अब सीधे के तरफ से देखिए एक फंदा उल्टा, अब यहाँ पर देखिए, एक, दो, यह दो फंदा सीधा, अब हम इस में बनाएंगे, इस फंदा को छोड़ के, अब इसको हम इधर से इस तरफ घुमाएंगे, तो इसके लिए क्या करेंगे, इसको हम छोड़ देंगे, और इस फंदा में बनाएंगे, एक में तीन फंदा निकलेंगे इस तरह से इसको सीधा बुन लिए फिर एक फंदा उल्टा दो फंदा सीधा फिर देखे 1, 2, 3, 1 में 3 फंदा निकाल लिए, फिर 1 फंदा सीधा, 1 फंदा उल्टा, धागा पिछे, 1, 2, 2 फंदा सीधा, फिर हम 1 में 3 फंदा निकालेंगे, इस तरह से, फिर 1 फंदा सीधा यह देखिए यह डिजाइन बनके कम्पिलीट हो गया अब इसी तरह हम इधर के साइट बनाएंगे इस तरफ से इस तरह निकालेंगे फिर हम आगे इस तरफ निकालेंगे यह देखिए बनके यह इस तरह आएगा इस तरह बनेगा यह उमीद करती हूँ आप सबको जरूर पसंद आया होगा तो इसको लाइक कीजिए और हमारे चैनल को अभी तक अपने सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए बेल एकन को प्रेस कर लिजिए ताकि मेर खूस रहें खूस रहें फिर मिलते हूं मैं कुछ नई डिजाइन लेकर अब सभी के साथ